Katrina Kaif ने क्यों ठुकराए Salman Khan के 2300 करोड़? क्यों कैट ने इस बड़े ऑफर के बदले चुने महज 25 करोड़? इस वीडियो में आपको बताएंगे katrina kaif ने क्यों मालामाल होने का चांस गंवाया। हर कोई जानता है कि किस तरह katrina kaif ने सलमान की बजाय vicky kaushal को चुना, मगर इस फैसले से katrina kaif ने 2300 करोड़ रुपए ठुकरा दिए। रिपोर्ट्स की माने तो salman khan 2300 करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं और अगर कटरीना उनसे शादी करती तो ये संपत्ति उनकी और उनके होने वाले बच्चे की होती, मगर कैट ने salman khan को नहीं चुना। उन्होंने 2009 के बाद से ही फैसला कर लिया कि वो मूव ऑन करेंगी और फिर 12 साल बाद 2021 में इस डिसीजन पर फाइनल मोहर लगा दी। katrina kaif ने सलमान के 2300 करोड़ के बजाय vicky kaushal को चुना, जिनकी संपत्ति शादी के वक्त महज 25 करोड़ रुपए थी। यानी एक तरह से देखा जाए तो कैट ने बैठे बिठाए 2275 करोड़ रुपए खुद से कोसों दूर कर दिए। बताते हैं कि कैट ने न तो salman khan का कद देखा, न ही उनके पैसों का उन्हें लोभ था। उसके बदले katrina kaif ने ऐसा फैसला लिया जिसकी चर्चा सालों साल तक होती रहेगी। vicky kaushal ने शादी के बाद खूब सुर्खियां बटोरी, मगर सबसे ज्यादा फायदा मिला उन्हें पैसे को लेकर। दरअसल शादी करके vicky kaushal को बैठे बिठाए 225 करोड़ रुपए मिल गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक katrina kaif 225 करोड़ रुपए की मालकिन हैं और अब ये सारी संपत्ति vicky kaushal के लिए भी होगी। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे, तो ये भी समझिए। katrina kaif ने 2003 में बूम मूवी से अपने करियर की शुरुआत की थी। तब उनकी फिल्म फीस लाखों में थी, मगर अब katrina kaif एक मूवी में काम करने के लिए लगभग 11 करोड़ से ज्यादा का चार्ज करती हैं। इसके अलावा katrina kaif एक ब्यूटी ब्रांड की ऑनर भी हैं, जिससे वो लाखों रुपए कमाती हैं। रिपोर्ट्स की माने तो कैट नायका कॉस्मेटिक ब्रांड का हर इवेंट ऑर्गेनाइज करने के लिए 4 करोड़ रुपए चार्ज करती हैं। उन्हें लग्जरी गाड़ियों का काफी शौक है। एक अनुमान के मुताबिक katrina kaif के गैरेज में 34 लग्जरी गाड़ियां खड़ी हैं। अब ये 225 करोड़ की रकम 25 करोड़ वाले vicky kaushal के भी खाते में जुड़ गई है। salman Khan की फिल्म से होने वाली कमाई katrina kaif के खाते में कभी नहीं जाएगी और न ही salman Khan की फैमिली को वो मिलेगी। एक इंटरव्यू में सलमान ने खुद इस बात का जवाब दिया था, मैं शादी करूं या नहीं करूं, मेरे जाने के बाद मेरी आधी संपत्ति ट्रस्ट में दान की जाएगी और अगर मैं शादी नहीं करता हूं तो मेरी पूरी संपत्ति ट्रस्ट के नाम कर दी जाएगी। दोस्तों, आपके हिसाब से katrina kaif का 2300 करोड़ की सलमान की संपत्ति को ठुकराना और 25 करोड़ के vicky kaushal का हाथ थामने का फैसला करना कितना सही है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।